तो गाइस आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube के चैनल में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में दोस्तों अगर आप Grow App से अपने जो पैसा है उसको आप अपने बैंक एकाउंट में सेंड करते हैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो जब भी दोस्तों आप सभी लोग जो है Grow App से पैसा को अपने बैंक में ट्रांस्वर करते हैं तो यहाँ पे नहीं होता है तो इसके लिए आपको क्या करना है करते हैं तब आपको यह प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आप प्लेश्टर में इस एप्लिकेशन को अपडेट करिए और उसके बाद दोस्तों आप फिर से बैंक एकाउंट में अपना जो पैसा उसको सेंड करके देखिए तो वो जो पैसा है वो आपके बैंक यह रखना है कि जब आप पैसा विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पे तूरंत ही आपके बैंक एकाउंट में नहीं आता है कम से कम 24 गंडे का वेट करना होता है और उसमें भी दोस्तों अगर बीच में जो है बिजनेश डे अगर नहीं रहता है तो भी यहाँ पे प्रॉब्लम अति है तो अगर बीच-बीच में अगर छुट्टी वगरा हो जाती है तो ऐसमें आपको बीच में जो है जो है छुट्टी वगरा नहीं रहेगा तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है तो यहाँ पे आपको Saturday और Sunday को यहाँ पे पैसा विद्रॉल नहीं करनी है वरना आपको 2-3 दिन वेट करना पड़ेगा ओके और यहाँ पे अगर आप Monday को करते हैं पैसा विद्रॉल तो 24 गंडे के अंडर में आपके बैंक एकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया जाता है तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे कैसे आपको करना है और यह प्रॉबलम आपके फोन में क्यों आ रहाता तो वो भी आपको समझ में आ गया होगा तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए